राज्य में बिजली निर्मित का बड़ा स्रोत समझे जाने वाले चंद्रपुर महाऔष्णिक विद्युत निर्मित केंद्र को बिजली उत्पादन के लिए कोयले की आपूर्ति करने वाली वेकोली की दुर्गापुर ओपन कास्ट कोयला खदान कुछ तकनीकी कारणों से आगामी कुछ दिनों में कुछ माह के लिए कोयला उत्पादन बंद होने की जानकारी है। जिससे चंद्रपुर महाऔष्णिक विद्युत केंद्र को लगभग 6000 टन कोयला आपूर्ति प्रभावित हो सकती है, जिससे बिजली उत्पादन पर इसका असर पड़ेगा। अगर ऐसा हुआ तो बिजली उत्पादन घटेगा, जिससे राज्य में लोड शेडिंग बढ़ सकती है। इस संकट के बारे में ऊर्जा राज्य मंत्री प्राजक्त तनपुरे ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में आगाह किया। लेकिन वेकोली दुर्गापुर खदान का कोयला उत्पादन तकनीकी कारणों से बंद होने की बात सामने आने से ऐसा लग रहा है कि वेकोली द्वारा कोयला उत्पादन बंद करने का सिलसिला शुरू है। हाल ही में वेकोली चंद्रपुर क्षेत्र में पद्मापुर खुली खदान का उत्पादन बंद करने का निर्णय लिया था, जिसमें फॉरेस्ट क्लियरिंग न होने की वजह से उत्पादन बंद करने की जानकारी सामने आई थी। अब आगामी कुछ दिनों में दुर्गापुर कोयला खदान में भी तकनीकी कारणों से कुछ माह के लिए उत्पादन बंद होने की बात सामने आने से वेकोली कर्मचारी और कामगार संगठनों में हड़कंप मच गया। एक और राज्य में कोयले की कमी होने से लोड शेडिंग हो रही है। इस स्थिति में वेकोली द्वारा कोयला उत्पादन बंद करने की जानकारी आने से वेकोली प्रबंधन कार्य प्रणाली पर प्रश्न चिन्ह उपस्थित किए जा रहे हैं। लेकिन वेकोली प्रबंधन इस बात से इनकार कर रही है कि कोयला उत्पादन बंद होगा। इस संदर्भ में अधिक जानकारी के लिए दुर्गापुर उपक्षेत्र के उपक्षेत्रीय प्रबंधक से संपर्क करने पर उन्होंने बताया, दुर्गापुर खदान का कोयला उत्पादन शुरू रहेगा। खदान में निजी ठेकेदार को ओबी हटाने का काम दिया जा रहा है। इसका टेंडर भी हुआ है। आगामी कुछ ही दिनों में ठेकेदार द्वारा काम भी शुरू होगा और कोयला निकालने का काम वेकोली करने वाली है और कुछ ओबी का काम वेकोली ही करने वाली है। तो वही वेकोली से आगामी कुछ दिनों में कोयले की आपूर्ति बंद होने के बारे में जब सीएसटीपीएस के प्रशासन से संपर्क करने पर उन्होंने बताया कि कोयला आपूर्ति के लिए एक विशेष विभाग है, हमारे पास इसकी कोई जानकारी नहीं है। INBCN NEWS के लिए चंद्रपुर से प्रवीण बतकी की रिपोर्ट।